नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इंग्लिश पढ़ना सीखेंगे, किताबों से इंग्लिश पढ़ना सीखेंगे। दोस्तों, बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें इंग्लिश पढ़ना नहीं आता, उनके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो दोस्तों, टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे स्टोरी का टाइटल। स्टोरी का टाइटल क्या है? तो स्टोरी का टाइटल है sharing एंड the caring. दोस्तों, sharing का मतलब होता है साझा करना, एंड मतलब होता है और, caring मतलब होता है देखभाल करना। तो ये है दोस्तों स्टोरी का टाइटल। अब स्टोरी को हम पढ़ते हैं। दोस्तों, एक एक वर्ड का मीनिंग बताऊंगा और सेंटेंस को भी बताऊंगा, कौन सा सेंटेंस है, कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज हुआ है, सारी पूरी डिटेल में मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिए। तो स्टोरी को रीड करते हैं। There were two friend in a forest. दोस्तों, देयर, देयर का मतलब होता है वहाँ, लेकिन यहाँ पे सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लगा है, यहाँ इसका अर्थ कुछ कुछ भी नहीं होगा। दोस्तों, वेयर मतलब होते था, थी, थे, टू मतलब होता है दो, फ्रेंड मतलब होता है दोस्त, दोस्त होता है, मित्र होता है, लेकिन यहाँ पे यस का यूज़ हुआ है, इसलिए यहाँ पे फ्रेंड मतलब होते दोस्त। एक से जब कोई चीज़ ज़्यादा हो, ज़्यादा होती है, जैसे टू वन, जैसे टू पेन्स हो गया, टू लैपटॉप हो गया, टू मोबाइल्स हो गया, तो कोई अगर चीज़ें एक से ज़्यादा होती है तो वहाँ पे एस का यूज़ होता है। इन मतलब होता है ए में, ए मतलब होता है एक, F O R E S T, forest मतलब होता है जंगल। तो दोस्तों, इसका अर्थ क्या होगा? एक जंगल में, एक जंगल में दो मित्र रहते थे, यह है अर्थ। अब आगे का है a mango tree and a banyan tree. A mango का मतलब होता है, अ मतलब एक, M A N G O, mango मतलब होता है आम, T R double E tree मतलब होता है पेड़, ए एन डी मतलब होता है और, ए मतलब एक, B A N Y A N बनिया, बनियान मतलब होता है बरगद का पेड़, T R double E tree मतलब होता है पेड़। एक आम का पेड़ था और एक बरगद का पेड़ था। They T H Y they मतलब होता है वे। पहले मैं सेंटेंस को पढ़ लेता हूँ, उसके बाद में एक एक वर्ड का मीनिंग बताता हूँ। तो they talked to each other and enjoyed all the all day long. They मतलब होते वे, वे दोनों, क्योंकि एक से ज़्यादा हैं, ये दे मतलब वे होता है या फिर वे दोनों।
टॉक मतलब बात करना होता है, यहाँ पे टॉक्ड लगा है मतलब सेकंड फॉर्म का यूज़ हुआ है, ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है। तो टॉक्ड टू ईच अदर मतलब होते एक दूसरे से, एंड मतलब और, इंजॉयड मतलब होते मज़ा लेना, ऑल डे लॉन्ग पूरे दिन या दिन भर कह सकते हैं आप। तो वे वे एक दूसरे से बात करते थे, वे पूरे दिन एक दूसरे से बात करते थे और मज़े लेते थे, इसका ये अर्थ होगा। Every night lions and tigers use to sleep under them. Every night मतलब होता है दोस्तों E V E R Y every N I G H T, every night मतलब होता है हर रात या फिर प्रत्येक रात। लायंस मतलब होता है शेर, यहाँ पे एस लगा है यानी कि दो शेर थे इसलिए यहाँ पे L I O N lions मतलब शेर होता है, ए एन डी एंड मतलब होता है और, T I G E R S tigers मतलब होता है दोस्तों चीता, तो एक से ज़्यादा है तो चीते हो जाएंगे। Used to sleep under them, them मतलब होता है उसके, अंडर मतलब होते है नीचे। तो एवरी नाइट मतलब हर रात शेर और टाइगर मतलब शेर और चीता पेड़ के नीचे मतलब उनके नीचे क्या करते थे, सोते थे, सोया करते थे। The mango tree use to hate animals, mango tree मतलब होते हैं आम का पेड़, यूज्ड मतलब होते करता था, हैट मतलब होता है नफरत करना, किसी से घृणा घृणा करना, उसको एच ए टी हैट मतलब नफरत करना होता है या फिर घृणा करना होता है। A N I M A L animals मतलब होता है जानवर। तो आम का पेड़ जो था वो जानवरों से नफरत करता था। I will, अब दूसरा क्या, दूसरा सेंटेंस क्या है, I will try, I will drive them away, they roar loudly and smell bad. I will drive, मैं भगा दूंगा, ड्राइव मतलब होता है भगाना या फिर चलाना होता है, तो मैं भगा दूंगा, मैं भगा दूंगा देम अवे, मैं उन्हें भगा दूंगा, मैं, मैं उन्हें क्या है दूर भगा दूंगा। They roar loudly and smell bad, उनकी ते, तेज दहाड़ और स्मेल बैड मतलब होता है बुरी बदबू। I will drive them away they roar loudly, मैं उन्हें भगा दूंगा, मैं उन्हें अवे मतलब दूर होता है, दूर भगा दूंगा, भगा दूंगा। दे रोर लाउडली उनकी आ, फिर भूल गए लिए बंद कर यार, उनकी गंदी बदबू ना, बंद कर बंद कर।
I will drive them away, they roar loudly and smell bad. मैं उन्हें, देम मतलब होते हैं उन्हें या फिर उनको, अवे मतलब दूर भगा दूँगा, ड्राइव मतलब भगा देना, अवे ड्राइव मतलब भगा देना, मैं उन्हें भगा दूँगा, मैं उन्हें दूर भगा दूँगा या मैं उन्हें भगा दूँगा। दे रोर लाउडली, उनकी गन, उनकी तेज, अ, तेज दहाड़ और गंदी बदबू, गंदी बदबू। चलो, ही सेड, उसने कहा। द बनिया, the banyan tree said, B A N Y A N, banyan मतलब होते हैं बरगद का पेड़, T R W tree, banyan tree मतलब बरगद का पेड़, बरगद, बरगद का पेड़, S A I D said मतलब कहा, बरगद का पेड़ ने ऐसा कहा। Don't be so rude, don't be so rude, इसका मतलब होता है इतना कठोर मत बनो। फिर बरगद का पेड़ आम के पेड़ से कहता है, मैंगो के पेड़, मैंगो से कहता है, अ, पेड़ से कहता है कि इतने कठोर मत बनो। Are U D E, rude मतलब होता है दोस्तों कठोर, ब-, कठोर, कोई चीज़ कठोर हो, अ, कोई वस्तु कठोर हो या कोई इंसान जब, अ, कोई, अ, क्रूरता वाला काम करे तो उसको बोलते हैं रूड, आर यू डी ई। अब आगे क्या है, we trees and animals needs each other, हम पेड़ों और जानवरों को एक दूसरे की ज़रूरत है। We must live in harmony and help each other, हम भी मतलब हम, मस्ट मतलब ज़रूरत या फिर चाहिए, लिव मतलब होता है रहना, इन मतलब होता है मैं, हारमोनी मतलब होता है तालमेल, एंड मतलब होता है और, हेल्प मतलब होता है मदद करना, ईच अदर मतलब होता है एक दूसरे का। हमें, हमें क्या तालमेल में रहना चाहिए और एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। अगला सेंटेंस क्या है, the mango tree was rigid, rigid, the mango tree आम का पेड़, अ, वाज रिजिड मतलब कठोर था, आम का पेड़ कठोर था। He was not ready to listen to him, mango tree आम का पेड़, कठोरता, R I ji I D, rigid मतलब होता है दोस्तों कठोर होना। ही, दूसरा सेंटेंस है he was not ready to listen to him, he मतलब वह, वाज मतलब था, नॉट मतलब नहीं, रेडी मतलब होता है तैयार होना, टू लिसन सुनने के लिए, टू हिम उसकी बातें, वो, वो उसकी बातें सुनने के लिए, वे उसकी, उसकी बातें सुनने के लिए क्या था, तैयार नहीं था। दैट नाइट, दूसरा sentence, that night when The animals were sleeping under the tree that day, that night, sorry, that night मतलब होता है दोस्तों उस रात जब जानवर, एनिमल्स मतलब होता है जानवर, जानवरें वेयर स्लीपिंग सो रहे थे अंडर द ट्री पेड़ के नीचे। उस रात जब जानवरें, जानवरों, जानवरें, अ, पेड़ के नीचे सो रहे थे तब क्या होता है, the mango tree shook its branches and made loud noises. तो आम का पेड़, आम का पेड़ अपनी शाखाएँ हिलाता है और मैड लाउड नॉइस और तेज तेजी से आवाज़ करता है। The animals thought it was a demon and ran away. The mango tree laughed and felt happy. Animals thought, animals मतलब होते हैं जानवर, जानवरों ने सोचा, जानवरों ने सोचा, T H O U G S T, thought मतलब होता है सोचना। तो जानवरों ने सोचा कि it was a demon, it was a demon, ये एक भूत था। D E M O N, demon मतलब होता है दोस्तों, डेमन मतलब होता है भूत, ये एक भूत था। और रैन अवे, और वहाँ से भाग गए। रैन अवे, रन मतलब होता है दोस्तों दौड़ना, यहाँ पे सेकंड फॉर्म का यूज़ हुआ है तो इसका मतलब हो जाएगा रैन अवे मतलब होते दूर भाग गया, दूर चला गया। The mango tree laughed and felt happy. Mango tree आम का पेड़ हंसा, लाफ्ड मतलब होता है दोस्तों, लाफ मतलब हंसना होता है, यहाँ पे लाफ्ड लगा है यानी कि सेकंड फॉर्म का यूज हुआ है। तो आम का पेड़ हंसा और फेल्ट हैप्पी और खुशी, और खुशी महसूस किया। The next evening two wood cutter, the, the next evening two wood cutters came to the forest, forest. अगले नेक्स्ट यानी एक्स टी, नेक्स्ट मतलब होता है दोस्तों अगला, अगला दिन कह सकते हैं आप, अगला, अगली इवनिंग मतलब सब, अगले, अगले शाम को टू वुड कटर्स दो लकड़हारे, T W O two W double O D C U double T E R S, wood cutters मतलब लकड़हारे, सी ए एम ई के मतलब होते आए, टू द फॉरेस्ट जंगल में। तो अगले शाम को दो लकड़हारे आते हैं जंगल में, जंगल में आए या फिर आते हैं।
They had axes in their hands, they had axes, उनके पास था। हैड मतलब कि कोई, जैसे मेरे पास एक किताब था, उसके पास एक लैपटॉप था, तो ऐसे हैड का मतलब कोई चीज़ पास्ट में होने की जब बात होती है तो वहाँ पे हैड का यूज़ करते हैं। तो they had access, access मतलब होता है कुल्हाड़ी, A X E S, axes मतलब कुल्हाड़ी, इन मतलब में, देयर मतलब होते हैं उनके, H A N D S, hands मतलब होता है हाथ, या यहाँ पे यस लिखा है तो एक हाथ तो होता नहीं है, दो हाथ होती है, इसलिए हैस लगा, यस का यूज हुआ है। तो उनके हाथों में, अ, कुल्हाड़ियाँ थी। They saw the big mango tree, उन्होंने देखा, सी का सेकंड फॉर्म होता है दोस्तों सा, उन्होंने देखा बिग मैंगो ट्री, एक, अ, एक बड़े आम का पेड़, उन्होंने एक बड़े आम के पेड़ को देखा। एंड बीकम वेरी हैप्पी, और बहुत ही खुश हुए। बहुत ही बीकम मतलब होते हैं होना, खुश होना, जैसे डॉक्टर होना या फिर ऐसे। बी का मतलब होना, वेरी मतलब वेरी हैप्पी मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा खुश होना, उसको वेरी हैप्पी बोलते हैं। One, one of the woodcutters said, one of the woodcutter said, woodcutter मतलब होता है दोस्तों, वन मतलब एक, ऑफ मतलब काकी के, और वुडकटर मतलब लक-, लकड़हारा होता है, और सैड मतलब होता है कहना। तो एक लकड़हारा मतलब लकड़, एक लकड़हारा कहा, बोला या फिर कहा, फ्रेंड मित्र दोस्त, look what a big tree it is. एक लकड़हारे ने कहा, मित्र देखो, व्हाट अ बिग ट्री, कितना बड़ा पेड़, इट इज़, ये कितना बड़ा, यहाँ कितना बड़ा पेड़ है, ये कितना बड़ा पेड़ है, सॉरी, ये कितना बड़ा पेड़ है। द अदर साइड, दूसरे ने कहा, यस, यस मित्र, एंड और there is no one here, और कहा यहाँ कोई है भी नहीं। नेदर आसपास, N E I T H E R, neither मतलब होता है आसपास। मैन नॉर विल्ड एनिमल्स, ना कोई आदमी है और ना ही कोई जानवर है। So let's cut the tree down, चलो शुरू करते हैं, मतलब पेड़ काटना शुरू करते हैं। They began to cut the tree, उन्होंने बिगन मतलब शुरू करना, चालू करना, प्रारंभ करना, यहाँ पे सेकंड फॉर्म का यूज़ हुआ है और बिग का मतलब ये होता है टू कट द ट्री, पेड़ काटना शुरू किया, उन्होंने पेड़ काटना शुरू किया। The mango tree cried out in pain. आम का पेड़, क्राई मतलब होता है रोना या चिल्लाना, तो यहाँ पे रो क्राइड मतलब होता है रोना, रोया। आउट इन द पेन, दर्द में, आम का पेड़ दर्द के मारे रोया। Seeing the condition of his friend the banyan tree cried out for help. Seeing मतलब होता है देखकर, कंडीशन मतलब होता है हालात, C O N D I T I O N condition मतलब हालात, ऑफ मतलब काकी के, हिज मतलब होता है वो अपने, फ्रेंड मतलब होता है मित्र, बनियान मतलब होता है ट्री, बनियान मतलब होता है बरगद का पेड़, ट्री मतलब होता है पेड़, क्राइड मतलब होता है रोना, रोया, यहाँ पे ईडी लगा है रोया, आउट फॉर हेल्प, हेल्प मांगने के लिए। अब इसका अर्थ होगा seeing the condition of his friend banyan tree, यानी कि बरगद का पेड़ अपने मित्र के लिए, अपने मित्र के हालात को देखकर, देखकर आ, रोया, हेल्प मांगने के लिए रोया, हेल्प मांगने के लिए रोया। Help me, help help, sorry help help, मदद करो, मदद करो। हिज वॉइस वाज हार्ड, उसकी आवाज़ें जो है वो तेज़, मैंने भारी था, तेज़ था। बाय द विल्ड एनिमल्स, जंगली जानवरों से, जंगली जानवरों से भारी था, तेज़ था। They rushed towards the banyan tree, way they rushed towards the banyan tree, वे मदद के लिए, वे वे बनियान, बनियान के, बरगद के पेड़ की ओर दौड़े, वे बरगद के पेड़ की ओर दौड़े। When the woodcutter saw the wild wild animals, when मतलब जब, वुड कटर मतलब होता है लकड़हारा, सा मतलब होता है देखा, विल्ड मतलब होते है विल्ड एनिमल्स जंगली जानवरों को। जब लकड़हारा जंगली जानवरों को देखा तो क्या किया, जंगली जानवरों को देखा। They ran as fast as they could leaving their axes behind. वे वे अपने कुल्हाड़ियों को पीछे छोड़कर जितनी तेज़ी से भाग सकते थे उतनी तेज़ी से भागे, जितनी तेज़ी से भाग सकते थे उतनी तेज़ी से भागे। Next sentence, tears rolled down from the eyes of the mango tree.
टीयर्स मतलब आँखों, रोल्ड मतलब होता है लुढ़कना, या फिर कह सकते हैं आप आँख से आँखों मतलब आँख में आँसू भर जाना, उसको बोलते हैं rolled. Tears rolled down from the eyes of the mango tree. आम के पेड़ के आँखों से आँसू लुढ़क रहे थे। He said, उसने कहा, आम के पेड़ ने कहा, you were right, you were right my dear friend, you तुम सही थे मेरे प्यारे मित्र या मेरे प्रिय मित्र, तुम सही थे। We need each other to be happy and safe. हमें एक दूसरे की ज़रूरत है। ईच अदर मतलब एक दूसरे, नीड मतलब होते ज़रूरत। हमें, हमको या फिर हमें एक दूसरे की ज़रूरत है। Happy to, to be happy मतलब खुशी, खुशी के, खुशी और सुरक्षा के लिए, खुशी और सुरक्षा के लिए हमें एक दूसरे की ज़रूरत है। The wild, the wild sorry the wild animals moved near the mango tree and said. The wild animals मतलब होते हैं जंगली जानवर, मूव्ड मतलब होते हैं भाग गए, near the mango tree, near मतलब होते पास से, मैंगो ट्री यानी कि आम के पेड़ के पास से चले गए या भी वहाँ से चले गए जंगली जानवर। और एंड सेड और कहे, it's only through caring and sharing friendship is born. यह, यह केवल देखभाल, यह केवल देखभाल के साझा करने और माध्यम से दोस्ती का जन्म होता है। I told you we need animals and they need us. If you do not, if we do not help each other we may fall in trouble, said the banyan tree. I told you, मैंने तुमसे कहा, we need animals, हमें जानवरों की ज़रूरत है, और they need us, और उन्हें हमारी ज़रूरत है। अ, उन्हें हमारी ज़रूरत है, हमें जानवरों की ज़रूरत है और उन्हें हमारी ज़रूरत है। इफ़ अगर, we do not help each other we may fall in trouble, said the banyan tree. अगर हम ईच अदर, एक दूसरे की मदद नहीं करते हैं तो we may fall in trouble, तो हम, हम, हमें मुश्किलें, हमें मुश्किलों में, हम मुश्किलों में पड़ सकते हैं। सैड द बनियान ट्री, बरगद का पेड़ कहता है। डियर फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब मिलते हैं आपसे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।